Hello everyone, welcome back to my channel. I am Manasvi and you are watching New Learning. आज हम पढ़ेंगे हिस्ट्री बुक का चैप्टर फोर का पार्ट टू, ठीक है। तो यहाँ पर है जहांगीर के बारे में हम देखते हैं पहले। तो जहांगीर ने कब से कब तक राज किया था? जहांगीर ने 1605 से 1627 तक राज किया था, ठीक है। फिर मिलिट्री कंपेन जो कि अकबर ने चलाए थे वही कंटिन्यू रहे। जो मेवाड़ के रूलर थे कौन थे? अमर सिंह। उन्होंने ही वही मुगल सर्विस को एक्सेप्ट किया। जो उनके कंपेन जो थे ना वो सक्सेसफुल नहीं हुए थे। किसके खिलाफ? सिख, अहोम और अहमदनगर के खिलाफ। जो प्रिंस खुर्रम थे, जो कि शाहजहाँ थे, मतलब प्रिंस खुर्रम जो थे उनको बाद में शाहजहाँ कहा जाने लगा था। तो उन्होंने क्या किया, <clears throat> अपने राज के लास्ट ईयर्स में उन्होंने अटैक किया जहांगीर पर। जो नूर जहाँ जहाँ जो थी वो जहांगीर की जो वाइफ थी, उनके वो सारे वो वो अनसक्सेसफुल हो गई थी, ठीक है। अब हम देखते हैं शाहजहाँ के बारे में, जिन्होंने 1627 से 1658 तक रूल किया। Mughal campaigns continued in the Deccan under Shahjahan. मतलब जो मुगल कंपे कंपेन जो थे ना डेक्कन में, वो शाहजहाँ के अंडर में कंटिन्यू रहे। जो अफगान नोबल खान थे, जहान लोदी जो थे, उन्होंने अटैक किया और उनको हरा हरा दिया गया। कंपेन्स लॉन्च किए गए अहमदनगर के खिलाफ, बुंदेलास को हरा दिया गया और ओरछा को हड़प लिया गया। मतलब शाहजहाँ ने ही सारे काम किए थे, ठीक है। तो और नॉर्थ वेस्ट में कंपेन मतलब ये चला था कि बल्ख को सी हड़प हड़पेंगे उज़्बेक्स से, लेकिन वो हार गए थे, मतलब ठीक है। और जो कांदाहार थे वॉज लॉस्ट टू सफाविद। अब देखो यहाँ के जो कांदाहार उन्होंने, एक मिनट, हम्म, तो यहाँ पर यही बोला गया है कि जो उज़्बेक से उन्होंने लिया था, मतलब बल्ख को उज़्बेक से उन्होंने उन्होंने उन्हें मतलब हड़पना था, लेकिन वो नहीं हड़प पाए थे। फिर खंदाहार जो कि उन्होंने जीता था वो सफाविद ने ले लिया था। 1632 में अहमदनगर जो था वो फाइनली उसको हड़प लिया और बीजापुर को भी। 1657 से 1658 तक कॉन्फ्लिक्ट रहा <clears throat> over succession amongst Shahjahan sons. Shahjahan के बेटों के बीच में जो है ना, इतने टाइम से इतने टाइम तक का बीच में कॉन्फ्लिक्ट, छोटे मोटे लड़ाई झगड़े रहे थे। Aurangzeb was victorious and his three brother including Dara Shikoh were killed. जो औरंगज़ेब थे वो जीते थे और उनके जो तीन ब्रदर्स में से जो एक थे दारा शिकोह, उनको मार दिया गया था। Shah Jahan was imprisoned for the rest of his life in Agra. फिर शाहजहाँ को जो है ना जेल में बंद किया गया और बची हुई ज़िंदगी में आगरा में ही। अब हम शाहजहाँ के बेटे के बारे में पढ़ते हैं, औरंगज़ेब, ठीक है। शाहजहाँ किसके बेटे थे? जहांगीर के बेटे थे, ठीक है। <clears throat> नाउ फर्स्ट है, in the north east the Ahoms were defeated in 1663।
यानी कि देखो नॉर्थ ईस्ट में ना अहोम्स को हरा दिया गया था, किसने हराया था? औरंगज़ेब ने हराया था 1663 में। लेकिन फिर से उन्होंने रेबल किया, अटैक किया फिर से सिक्सटीन एटीज़ में। नॉर्थ वेस्ट में कंपेन्स चले थे यूसुफ यूसुफ जाई के खिलाफ, ठीक है, और सिक्स के खिलाफ, और जो सिक्स थे ना वो टेम्परली सक्सेसफुल जीत गए थे। Mughal intervention in the succession and internal politics of the rather Rajputs of Marwar led to their rebellion. यानी कि जो मुगल मुगल्स जीत गए थे उसकी वजह से मुगल्स और राजपूत में फिर रिबेल मतलब वॉर भी हुई थी। Campaigns against the Maratha Maratha chieftain Shivaji were initially successful. जो कंपेन्स चलाए थे किसके? मराठा शिवा मतलब शिवाजी के खिलाफ, वो सक्सेस सक्सेसफुल रहे थे। लेकिन औरंगज़ेब ने क्या किया, शिवाजी की इंसल्ट इंसल्ट करी, जो कि आगरा से भाग के आए थे, मतलब आगरा से बचे थे। Declared himself an independent king and resumed his campaigns against the Mughals. उन्होंने अपने आप को इंडिपेंडेंट किंग डिक्लेयर किया, फिर उन्होंने फिर से मुगल्स के अगेंस्ट जो है ना खिला खिलाफ उनके कंपेन स्टार्ट कर दी। प्रिंस अकबर जो थे उन्होंने फिर से औरंगज़ेब पे अटैक किया और उन्हें सपोर्ट मिला मराठा और डेक्कन के सुल्तान, डेक्कन के राज थे। फिर उन्होंने क्या किया, सफाविद ईरान को फाइनली फ्लड, मतलब वो फिर से सफाविद ईरान के पास चले गए। अकबर के रेबेलियन के बाद औरंगज़ेब ने अपनी आर्मी भेजी डेक्कन सल्तनट्स के खिलाफ, ठीक है। बीजापुर को हड़प लिया गया 1685 में और गोलकोंडा को। 1698 में औरंगज़ेब को personally manage campaigns in the Deccan. Aurangzeb जो थे ना वो अपने आप पर्सनली ही डेक्कन के जो खिलाफ जितने भी कंपेन्स थे ना, डेक्कन में जो कंपेन्स चल रहे थे वो उन्हें मैनेज करते थे अगेंस्ट the, मतलब किसके खिलाफ थे? मराठा के खिलाफ थे डेक्कन में, ठीक है। मराठा के खिलाफ जितने भी कंपेन्स जो मैनेज कर रहे थे 1698 में, ठीक है। Who started guerrilla warfare, मतलब जो वारफेयर हुई थी। Aurangzeb also had to face the rebellion in north of the Sikh. Aurangzeb को मतलब जो रेबेलियन हुई थी नॉर्थ इंडिया में सिख की और जाट और सत, सतनामिस की, वो भी उन्हें फेस करनी पड़ी थी नॉर्थ ईस्ट में, ठीक है। In the north east of the Ahom, Ahoms के एरिया में और डेक्कन के एरिया में मराठास की। His death was followed by succession conflict among his son. Death हुई थी उनकी और उनके उनके बेटों में कॉन्फ्लिक्ट रही थी, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम पढ़ते हैं, देखिए इस इस ये ना मैंने आपको सही से इसलिए नहीं समझाया क्योंकि देखिए यहाँ पे हमें ना राजाओं के बारे में बताया गया है कि उन्होंने कैसे कैसे कंपेन चलाए थे। पहले बाबर ने राज किया यहाँ से यहाँ तक, फिर उनके बेटे हुमायूं ने राज किया, ठीक है। फिर यहाँ पर अकबर जो आए थे, अकबर सबसे बड़े राजा भी रहे थे और सबसे अच्छे राजा, मतलब बहुत बड़े राजा थे, सबसे बड़े राजा आज तक के अकबर ही थे। फिर जहांगीर आए, जहांगीर के बेटे शाहजहाँ आए, ठीक है, और यही सब शाहजहाँ के बेटे औरंगज़ेब आए। यहाँ पे मैंने इसलिए सही से समझाया क्योंकि बस राजाओं के बारे में बता रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर है military campaigns under Akbar and Aurangzeb, मतलब मिलिट्री कंपेन जो कि अकबर और औरंगज़ेब के टाइम पर चले थे।
तो यहाँ पर देखते हैं मुगल ट्रेडिशंस ऑफ सक्सेशन, यानी कि मुगल्स के जो जितने भी ट्रेडिशंस थे, रीति रिवाज थे सक्सेशन के। तो the Mughals did not believe in the rule of primogeniture. जो मुगल्स थे ना वो प्राइमोगेनिचर के रूल में नहीं बिलीव करते थे। देखिए प्राइमोगेनिचर क्या होता है, पहले ऐसा होता था ना, देखो एक राजा है मान लो, ठीक है, कोई भी किंग है, उसका बेटा, उसके मान लो पाँच बेटे हैं, ठीक है, मान लीजिए उसके तीन, मान लीजिए तीन बेटे हैं, एक है सपोज कीजिए एक है आ, सबसे बड़ा है एक थर्टी साल का, ठीक है, एक है पच्चीस साल का और एक है बीस साल का। तो पहले ऐसा होता था ना कि जो सबसे बड़ा बेटा है, जो सबसे ज्येष्ठ है, उसको राजा बनाया जाता था। ऐसे ही थर्टी मतलब मान लो जो सबसे बड़ा कौन है, जो पहला बेटा है थर्टी, जो तीस साल का है, तो उसको राजा बनाया जाएगा, ज्येष्ठ अधिकार जिसे हम बोलते हैं। तो मुगल्स ना इस पे बिलीव नहीं करते थे कि सबसे बड़ा ही राजा बनेगा, सबसे बड़ा भाई। Where the eldest son inherited in father's estate, कि फादर के साथ जो एस्टेट है वो सबसे सबसे ज़्यादा बड़े बेटे को मिलेगी। Instead, they followed the Mughal and Timurid custom of uh, coparcenary inheritance or a division of inheritance amongst all the sons. यानी कि उन्होंने क्या किया कि जो मुगल और तिमुरिड कस्टम था, रीति रिवाज जो था, वो मतलब क्या था, वो कोपर्सनरी इनहेरिटेंस, यानी कि जो पार्टिसिपेंट इनहेरिटेंस होता है, यानी कि एक साथ जो वो एक साथ वो जो भी उनके पिता, जो उनके पापा जी का है वो सब एक साथ लेंगे, वो उन्होंने वो फॉलो नहीं किया, या फिर सारी अपनी जो सारी प्रॉपर्टी थी उसको अपने बेटों में नहीं बांटा। Follow the highlighted passages in table one and note the evidence for rebellion by Mughal princes. ये तो हमें यही कहा गया है। मैंने अभी हमें ये बताया कि मुगल्स ने, मुगल ने क्या किया, ये नहीं किया कि अपने सबसे बड़े बेटे को राजा बनाया, फिर सबसे बड़े बेटे को ज़्यादा प्रॉपर्टी दी या फिर सब में बांटी, उन्होंने ये नहीं किया, ठीक है। फिर यहाँ पे देखते हैं Mughal marriages with the Rajputs. The mother of Jahangir was a Kachhwaha princess. जो जहांगीर की जो मदर थी वो कछावा की प्रिंसेस थी। Daughter of the Rajput ruler, वो कौन थी, आ, मतलब जो जहांगीर की मदर थी वो एक राजपूत रूलर की बेटी थी, अंबर की राजपूत, अंबर के जो राजपूत रूलर थे उनकी बेटी थी। The mother of Shahjahan, जो शाहजहाँ की जो मदर थी वो भी एक प्रिंसेस थी, राठौर प्रिंसेस थी, ठीक है, वो भी एक राजपूत रूलर, मारवाड़ के राजपूत, जोधपुर के राजपूत रूलर की ही बेटी थी। अब हम देखते हैं Mughal relations with other ruler, Mughals के क्या रिलेशंस थे दूसरे रूलर्स के साथ, इसको हम नेक्स्ट वीडियो में देख लेंगे, ठीक है। इस वीडियो के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच. इसको एक बार देख लेते हैं।